नमस्कार प्रणाम, वेलकम टो पूजार ब्लॉग, जैसे कि आप बेख सकते हैं कि मैं सुई हूँ, तो सुबा आपके बज रहे हैं, साड़े नो, मैं फ्रेश होगी हूँ, नहाना महाना, और अभी भावी ने भी कल वैक्सिन लिया था, मैंने भी लिया था, तो मुझे थोड थोड़ा से कल रात से मतलब भुखार और धंडी और बहुत ज्यादा हो रहा है, तो मैंने बुला, मैं नहा लूँगी तो थोड़ा अच्छा लगेगा, तो मैंने नहा लिया है, और नास्ता कर लिया, नास्ता करने के बाद एक पैरसीटा मॉल भुखार कर दवा खाया है, और अभी मैं सोची के भावी बुली की दवा खाली हो तो अराम कर लो थोड़ा दे रिलाक्स लगेगा, तो मैंने सोची आप सभी से भी बता दू कि वैक्सिन लेने के बाद जो बॉड़ी हो कैसा रियाक्ट करता है, ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी का बॉड़ी रियाक्ट कर जो यहां तो आराम करोंगी और जो दवा लोग देते हैं वो समय पर खालीजियो दवा तो दो दिया था तो मैंने एक दो पहर में खाले तो एक रातको तो खतम हो गया तो अध़े पैरसितम आल था पैरसितम आल पर खालिया है लेकिन वैक्सिन हम सभी को लेना चाहिए लिया मैंने अगर वह आपको देखना हो तो आई बेटन पे लिंक आ रहा है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है तो आप जाके वहाँ पे देखिए अगर अच्छा लगेगा वीडियो तो लाइक कीजिगा चैनल के सब्सक्राइब कीजिगा और शेयर कीजिगा अपने प्रे अच्छेटेर है शनिवार है तो पुचुडी बनाते है कि पुचुडी और वालू का चोखा और रहा चिप्स को यह खाएंगे ममी मार्केट देती तो वहां से उन्होंने बड़ा पाउल आया है तो देखिए वहां क्या हो रहा है बच्चे क्या कर रहे हैं तो है तुमारा अच्छेटेर निगेना अ टिके टेशा यह लट समसा चुप्ता समसा ला यह थाया है है क्या कर रही है तो तुम आप मेरा वहण पाउले यह थाए तो में आराम करूंगी तो शायद इस ब्लॉक को कंटीनियू में नहीं कर पाऊंगी तो बहुत ज्यादा मतलब हर एक किसी का बॉड़ी नहीं रियाक्ट कर रहा है लेकिन जैसे कि मुझे बुखार और बॉड़ी पेंट बहुत जादा हुआ हो रहा था तो वैक्सिल लेने के बाद तुरंत मतलब नहीं मुझे बुखार या बॉड़ी पेंट हुआ थोड़े मतलब आठ से नौ घंटे के बाद रियाक्ट किया मेरे बॉड़ी ने तो बस यह मेरा एक्स्पीरियंस था जो मैं आप सभी के साथ शेयर की हूँ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती ह तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फामिली के साथ फिर मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ तैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मैं भी